दोस्तो आईपियल 2025 के मेगा ओक्षन से पहले CSK ने इन पांच बड़े खिलारी को किया रिटेन तो आखिरकार वो कौन कौन से खिलारी है जिसे आईपियल 2025 के लिए चिननाई रिटेन करने वाली है सब कुछ बताएंगे आज की इस वीडियो में तो वीडियो को अंस तक करते हैं दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि आईपियल 2025 का मेगा ओक्षन दिसंबर के महिने में होने वाला है ऐसे में सभी टीमें खिलारी का रिटेन और रिलीज करने की प्लानिंग में है ऐसे में CSK भी उन खिलारे को रिटेन करने वाली है जो आईपियल 2025 में उनको एक वर पर फिर से आईपियल की ट्रॉफी दिला सके जहां पर पहले खिलारी को लेकर बात करेते हुआ है रितुराज गायकवार जी हां दोस्तों रितुराज गायकवार एक बहत्रीन ओपनर है और इसके साथ ही इनका परदरसन भी सांदार रहा है वही आईपियल 2024 में इनको चैन् अल्लेबाज बन गए है जहां पर आईपियल 2024 में भी कमाल का परदरसन किये थे और यहां आते ही रनों का आमबार लगा देते थे ऐसे में सीवम दूबे को निश्ची 3 चैन्नाई सूपर किंग रिटेन करने वाली है वही अब तीसरे खिलारी को लेकर बात करे तो वह है मति आईपियल 2025 खेलने वाले हैं जिसके लिए यह अपने पैर की सर्जरी को दिखवाने के लिए USA गये हैं ऐसे में आने के बाद वहां आईपियल के लिए प्रैक्टिस वीए स्टार्ट करने वाले हैं वह यह पांचवे खिलारी को लेकर बात करे तो वह है रविंद्र जडेज तो दोस्तों यह पांच खिलारी है जिसे आईपियल 2025 में चन्नाई सूपर किंग रिटेन करने वाली है ऐसे में आपके अनुसार और कौन-कौन से खिलारी को रिटेन करना चाहिए आप नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए और ऐसे ही CS के सुजूरी अपडेट पाने के